Hello everyone, welcome back to my channel. तो गाइज़ आज के वीडियो में हम लोग सीखेंगे net fabric से latkan बनाना। तो उसके लिए मैंने क्या किया है, यहाँ पर मैंने एक स्क्वायर कट कर लिया है, सवा तीन इंच लंबा और सवा तीन इंच चौड़ा मैंने एक नेट के fabric का यहाँ पर स्क्वायर कट कर लिया है। ये देखिए, मैं आप लोगों को नाप नाप कर भी जो है इसको दिखा देती हूँ। ये देखिए, तो हमने क्या करना है, सबसे पहले इस तरह से ऐसे एक स्क्वायर कट करना है और अब इस स्क्वायर को हमने ऐसे डबल फोल्ड करना है और फिर इसको हम इस तरह से ऐसे फोर फोल्ड कर देंगे। अब जिस साइड से ये ओपन है ना, उस साइड से हमने इसको इस तरह से ऐसे गोलाई में इसको कट कर देना है। जब हम इसको इस तरह से कट कर देंगे ना, तो ये हमारे पास एक सर्कल इस तरह से बनकर तैयार हो जाएगा। तो जी मैंने काफ़ी सारे सर्कल्स यहाँ पर तैयार कर लिए हैं और ये डोरी मैं यहाँ पर यूज़ करूँगी। तो हमने क्या करना है, जो ये हमारा सर्कल है इसको हमने ऐसे डबल फोल्ड करना है और सेंटर से हम इसको स्टिच लगाना शुरू करेंगे। ये देखिए, शुरुआत में आप लोगों ने पक्का करना है। ये देखिए, हम इस तरह से ऐसे पक्का करेंगे और जब एंड करेंगे सिलाई को तब भी, भी हमने इस तरह से ऐसे पक्का करना है। अब जो भी एक्स्ट्रा थ्रेड वगैरह निकल रहे हैं उसको आप लोग कट कर दीजिए और इस तरह से आपने इसको ऐसे फ्लिप कर देना है। तो ये एक कोन टाइप हमारे पास ऐसे बनकर तैयार हो जाएगा। देखिए, मैं एक और आप लोगों को दिखा देती हूँ। ये जो हमारा सर्कल है इसको हमने इस तरह से ऐसे डबल फोल्ड करना है और सेंटर से हम बिल्कुल सिलाई लगाना शुरू करेंगे। शुरुआत में पक्का करेंगे और फिर जब ख़त्म करेंगे इसको, इसकी सिलाई, तब हम यहाँ पर पक्का करेंगे। ये देखिए इस तरह से, और एक्स्ट्रा थ्रेड कट कर दें, कट कर देंगे और ऐसे हम इसको पलट देंगे। और ना थोड़ा स्टिफ जो fabric होगा ना, उसी से आप लोग इसको बनाइएगा, तब ये बहुत सुंदर लगेगा देखने में। नेट या फिर ऐसे ब्रोकेट वगैरह होता है ना, उस तरह का। और अब हमने एक हाथ वाली सुई लेनी है, उसको हम इस कोन के अंदर से इस तरह से ऐसे निकालेंगे। और एक हमने यहाँ पर ये मोती यूज़ किया है और जो हमारी डोरी है उसके बिल्कुल किनारे पर हमने इसको इस तरह से ऐसे सिलना है। ये देखिए, इस तरह से हम एक टाँका निकालेंगे और फिर इसको ऐसे घुमा देंगे तो ये यहाँ पर हमारा पक्का हो जाएगा। इस तरह से हम दो टाँके यहाँ पर लगाएंगे ताकि हमारी जो latkan है वो बिल्कुल अच्छे से डोरी में अटैच हो जाए। ये देखिए इस तरह से। और अब हम इसको जो है, जो हमारा धागा है उसको हमने कट कर देना है। तो इस तरह से ये हमारी जो latkan है ये हमारी डोरी में जो है अटैच हो जाएगी। फिर हमने जो है एक नॉट लगानी है। अगेन हमने जो एक कोन है उसके अंदर से सुई को निकालना है और एक और मोती हम लेंगे इस तरह से। अब करीबन पौना इंच हमने छोड़ते हुए जो है अगेन इसको हमने यहाँ पर ऐसे टाँका लगाना है और दो टाँके लगाइएगा आप लोग और इस तरह से ऐसे पक्का कर दीजिएगा ताकि बिल्कुल अच्छे से अटैच हो जाए और कहीं से भी हमारी latkan ढीली ना हो और निकले नहीं। तो देखिए इस तरह से मैंने अब सेकंड वाली भी अटैच कर दी है और धागे को हम कट कर देंगे। तो अब हमने क्या करना है, मतलब हमने ना जो हमारी ये डोरी है ना, इसके चारों साइड हमने इसी तरह से ऐसे ही सेम प्रोसेस से हमने ये जो हमारी ये latkan बनकर तैयार हुई है इनको अटैच करना है। तो हम करीबन, अगर आप लोगों को ना बहुत घना चाहिए तो आप लोग हाफ हाफ इंच की दूरी छोड़ें और अगर आप लोगों को थोड़ा ऐसे चाहिए तो आप लोग पौना इंच एक इंच भी छोड़ सकते हैं, वो आपकी अपनी मर्ज़ी है।
लेकिन आपने डोरी के ना चारों साइड मतलब चारों साइड आपने लटकन को लगाना है, एक इस साइड तो एक उस साइड, फिर एक इस साइड, फिर उस साइड, तो मतलब चारों साइड इस तरह से करके आप लोगों ने लगानी है, तभी ना मतलब इसमें भारीपन दिखेगा और इसकी जो लुक है वो बहुत अच्छी आएगी। तो देखिए अब इसी तरह से जो है मैं चारों साइड इसके करीबन पौना इंच छोड़ छोड़ कर सेम प्रोसेस से जो है मैं इस लटकन को जो हमारी डोरी है उसमें टाँकती जा रही हूँ। और मैंने जो दूरी छोड़ी है मतलब वो मैंने करीबन पौना इंच, हाफ इंच से हल्का सा ज़्यादा मैंने छोड़ा है, क्योंकि मुझे उतनी भारी भी नहीं चाहिए, क्योंकि मैंने ऑलरेडी जो है एक हैवी गाउन बनाया है वो अपने आप में ही भारी है, तो मेरे को उतनी ज़्यादा मतलब नहीं चाहिए। तो देखिए अब इसी तरह से मैं इसको बनाकर तैयार कर लेती हूँ, फिर आप लोगों को दिखाती हूँ। सेम प्रोसेस से हम लोगों ने देखिए ये दो लटकन जो है मैंने बनाकर तैयार कर लिए। आप अपने अकॉर्डिंग बनाना जितनी लंबी चाहिए हो।
तरह से कुछ हमारी लटकन दिख रही है, बहुत हल्की रहती हैं ये और बहुत ज़्यादा जो है सुंदर दिखती हैं। अब मैं इसको ना पहले सूट में लगा देती हूँ, फिर आप लोगों को दिखाती हूँ कि ये किस तरह से दिखेगी। मैंने ना एक एथनिक गाउन बनाया है, तो मैंने सोचा मैं उसमें इसको लगाती हूँ, तब मैं आप लोगों को दिखाती हूँ कि ये किस तरह की दिख रही है। ठीक है जी।
तो जी इसको मैंने यहाँ पर गाउन में लगा लिया है और ये कुछ इस तरह की दिख रही है। मतलब हमें पता भी नहीं चलेगा कि हमने पीछे इतनी हैवी लटकन लगा रखी है, बहुत ज़्यादा लाइट वेट है। आप लोगों को कैसी लगी मुझे कमेंट कर कर ज़रूर बताइएगा। पसंद आई हो वीडियो और हेल्पफुल रही हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करके जाइएगा, वीडियो को लाइक करिएगा और शेयर करिएगा। तो चलिए फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह।